Hello friends, आप mukesh goyal। I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स, जो UGC NET NTA का जो कंपलसरी पेपर है उसकी टेस्ट सीरीज़, ठीक है, ये टेस्ट सीरीज़ कैसे ज्वाइन करनी है, ठीक है, क्या-क्या इसमें फीचर्स होंगे, किस तरह से इसमें सॉल्यूशन होंगे। एक सबसे अहम बात आपको मैं बताने वाला हूँ कि इसमें हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन होगा, वो वीडियो लेक्चर्स के थ्रू होगा। ऐसा नहीं है कि डिस्क्रिप्शन में वैसे ही लिखित में डाल दिया, ऐसा तो नहीं होगा। रिटर्न में आपका हर एक क्वेश्चन का जो एक्सप्लेनेशन होगा वो वीडियो लेक्चर के थ्रू होगा, ठीक है, हर एक क्वेश्चन का। तो मैं सारे फीचर्स आपको एक बार बता देता हूँ का कैसे मिलेगी आपको, आ, कितना फीस रहेगा, ये सारी बातें मैं अभी डिस्कस करने वाला हूँ। तो इसमें क्या-क्या रहेगा, एक बार स्टेप बाय स्टेप चलते हैं हम। सबसे पहले ये आ, अगर आप प्ले स्टोर में जाओगे, एंड्रॉयड ऐप है और ऐप का नाम है SWMG। क्या नाम है? SWMG, SWMG success with Mukesh Goyal. यहाँ पे जाओगे तो ये आप ऐप इंस्टॉल करके ओपन कर लोगे, ठीक है, एप्लीकेशन ऐप। दूसरी बात, ये आप मोबाइल पे यानी कि एप्लीकेशन पे टेस्ट सीरीज यानी टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हो। साथ साथ आप अपने लैपटॉप, अपने कंप्यूटर, वहाँ पे भी ये टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि एंड्रॉयड ऐप पे ही कर सकते हो, आप वेबसाइट के थ्रू भी कर सकते हो। और वेबसाइट क्या है अपनी, swmg.in, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आया। ये एंड्रॉयड ऐप है अपनी SWMG नाम से, या वेबसाइट है swmg.in। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जैसे ही आपने एप्लीकेशन इंस्टॉल किया तो आपको एप्लीकेशन ऐसा शो करेगा, है ना, ये एप्लीकेशन दिखेगा आपको। यहाँ पे लिखा हुआ है देखो रजिस्टर और यहाँ पे लॉगिन। तो ऐसा ही आप वेबसाइट में जाओगे तो रजिस्टर का बटन दिखेगा और लॉगिन का बटन दिखेगा वेबसाइट पे भी। तो आपको पहले रजिस्टर करना है। क्या करना है? रजिस्टर। पहले रजिस्टर करोगे तभी तो लॉगिन की बात होगी। तो जैसे ही रजिस्टर बटन पे क्लिक करोगे तो ये पेज खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप अपना नेम लिख दे, ठीक है। उसके बाद आप मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस में से कुछ भी लिख सकते हैं जो आपको ठीक लगे, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस। उसके बाद आपको अपना एक पासवर्ड बनाना है, आप अपना पासवर्ड खुद बनाना है आपको। बना लिया तो इससे आप रजिस्टर हो गए। और जैसे ही रजिस्टर हो जाओगे, ठीक है, आपके पास लॉगिन का बटन क्लिक करना है, या तो ऑटोमेटिक ही लॉगिन हो जाएगा क्योंकि अपने आप सेल्फ ऑथेंटिकेट कर लेगा वो। अगर नहीं होता है तो आप लॉगिन पे करोगे तो वो जो यहाँ पे आपने जिस चीज़ से ही आप अपने प्रोफाइल में सेट किया था, मोबाइल नंबर या ईमेल से और पासवर्ड, वो लॉगिन में डाल देना है। ये आपको याद रखने हैं, जो आपका मोबाइल नंबर डाल रहे हो या ईमेल डाल रहे हो और अपना जो पासवर्ड खुद बना रहे हो वो आपको याद रखना है। पासवर्ड आप खुद बना सकते हो अपना, ठीक है। कई बार भूल जाएं तो फॉरवर्ड पासवर्ड का भी नीचे है, लेकिन आप याद रख लो अपना सिंपल सा कोई भी पासवर्ड बना लो, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस दोनों में से अल्टरनेट कुछ भी डाल के फिर आप लॉगिन करोगे। क्या करोगे? लॉगिन करोगे। और लॉगिन कई बार अपने आप सेल्फ हो जाएगा क्योंकि वो सेल्फ ऑथेंटिकेट कर लेता है। बाय the way दोबारा से डिटेल मांगे तो क्या भरना है, जिस मोबाइल नंबर से या ईमेल से आपने रजिस्टर किया है वो ईमेल या मोबाइल नंबर डालना है और जो पासवर्ड आपने बनाया था वो पासवर्ड डालना है। इसके बाद हो गया लॉगिन, ठीक है। और जैसे ही ये ऐप में लॉगिन हो जाएगा लॉगिन होते ही आपको ऐसा दिखेगा ये ऐप, है ना। इधर लिखा हुआ होगा कोर्स, इधर लिखा हुआ होगा टेस्ट सीरीज, इधर लिखा होगा लाइव टेस्ट। तो आपको टेस्ट सीरीज पे क्लिक करना है। किस पे क्लिक करना है? टेस्ट सीरीज पे। किस पे क्लिक करना है? टेस्ट सीरीज पे। ठीक है फ्रेंड्स, ये अपनी वेबसाइट है S W M G dot in. ये पहले अभी बात कर ही रहा था मैं आपसे। टेस्ट सीरीज पे जैसे ही क्लिक करोगे ये पेज आपके पास खुल जाएगा। इसमें देखो ऊपर लिखा हुआ है join UGC NET JRF paper one test series. तो आपको पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो यहाँ पे क्लिक करिए, यहाँ पे क्लिक करिए, ठीक है। और आपको डेमो के तौर पे जो फ्री टेस्ट है वो तीन टेस्ट डाले हुए हैं यहाँ पे, ये तीनों टेस्ट को आप देख सकते हो, ठीक है। डेमो के तौर पे इसमें क्या कैसे करना है ये मैं बता देता हूँ आपको। जैसे ही आपने इस बटन पे, जैसे यहाँ तो पेड में पेड में आपको मिलेगा कंप्लीट, ठीक है, पेड में कंप्लीट मिलेगा। तो क्या क्या कैसे कैसे पेड में मिलेगा वो भी मैं बात करूंगा, लेकिन टेस्ट कैसे देखना है, जैसे इस पे आपने डेमो के टेस्ट पे क्लिक किया तो ये ऐसा खुलेगा, स्टार्ट स्टार्ट, यहाँ पे स्टार्ट लिखा हुआ है, स्टार्ट करोगे। ये सब आपको बताया गया है कि इतने इस टेस्ट में इतने क्वेश्चंस है, इतना टाइम है, ये सब इसमें बताया हुआ है, ठीक है। आपने स्टार्ट किया और जैसे ही आप स्टार्ट करते हैं, जैसे ही आप स्टार्ट करते हैं आपके पास जैसे ये क्वेश्चन खुल गया, ठीक है, ये क्वेश्चन ओपन हो गया है, दिख रहा होगा आपको। और इस क्वेश्चन में और एक अच्छी बात और है, ये बहुत मीडियम है, दोनों माध्यम में है। अगर इसकी इसी क्वेश्चन को आप हिंदी माध्यम में चेंज करना चाहते हैं तो ऊपर देखो एक छोटा सा बटन है, यहाँ पे देखो इधर दिखेगा, एक छोटा सा बटन दिखेगा आपको, है ना, ऐप में ही। तो इसको जैसे ही दबाओगे, अगर इंग्लिश में है तो वो हिंदी में हो जाएगा। दोनों मीडियम में आप वो टेस्ट दे सकते हो दोनों माध्यम में, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप जैसे ही अटेम्प्ट कर लेते हो सारे क्वेश्चन और लास्ट में फिर आप सबमिट बटन दबाते हो, जैसे ही आपने सबमिट बटन दबाया तो आपके यहाँ सारे के सारा स्कोर आ जाएगा, कितने क्वेश्चंस टोटल थे, कितने क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट किए, कितने क्वेश्चंस आपके ठीक हैं, आपका कितना परसेंटाइल आया है, आपकी रैंक कौन सी आई है, ये सारा का सारा इसमें आ जाएगा, ठीक है। अब आपको एक बात और, एक वीडियो सॉल्यूशन, मैंने कहा इस टेस्ट सीरीज की सबसे खास बात यह है कि हर एक टेस्ट का आप वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा। जैसे जितने टेस्ट होगा हर टेस्ट में हर क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन आराम आराम से चारों ऑप्शंस को समझाया जाएगा। तो वो कब मिलेगा? अब मान लो आपने सबमिट कर दिया, आपकी रैंक वगैरह आ गई, तो वापस आपको बैक जाना है उसी टेस्ट पे जिस टेस्ट को आपने अटेम्प्ट किया है। मान लो आपने ये फर्स्ट टेस्ट अटेम्प्ट किया है, फॉर एग्जाम्पल के तौर पे ये फर्स्ट टेस्ट अटेम्प्ट किया है, ठीक है, अटेम्प्ट कर लिया, सबमिट कर लिया, ठीक है, और सबमिट करने के बाद बैक जाके वापस इसी टेस्ट पे आना है, फिर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ नीचे दिखेगा वीडियो सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन वीडियो दिखेगा आपको। कारण क्या है, कई बार क्या होता है, अगर ये पहले दे देते तो स्टूडेंट्स क्या करते, अपने आप से अटेम्प्ट नहीं करते क्वेश्चन, पहले वीडियो देख लेते, तो वो उनकी प्रैक्टिस अच्छी नहीं होती, क्योंकि मन तो बच्चा है ना, हो जाता है ऐसे ही, क्योंकि वो पहले ये सोचेगा वीडियो देख ही लेता हूँ, आलस हो जाता है कई बार। तो ये वीडियो सॉल्यूशन तभी दिखेगा जब आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लोगे और वापस मेन पेज पे जाके वापस उस टेस्ट पे क्लिक करोगे, फिर यहाँ देखोगे तो सॉल्यूशन वीडियो आपको दिखेगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखनी है। और दूसरी बार इस टेस्ट को कितनी बार री अटेम्प्ट कर सकते हो, ऐसा नहीं एक बार करोगे आप, कितनी बार, जब तक मर्जी, जितनी बार अटेम्प्ट करना है उतनी बार अटेम्प्ट करिए, कोई दिक्कत नहीं है। जितनी बार वीडियो देखना है उतनी बार आप वीडियो देखिए, ठीक है फ्रेंड्स। ये बात यहाँ तक समझ में आ गई, समझ में नहीं आई है तो रोक के समझ लेना हर एक बात। उसके बाद में अब बात आती है प्राइस की, कितना है, ठीक है। अगर आप बात करते हो, अगर आप 90 डेज के लिए लेते हो, 90 डेज का मतलब 3 मंथ के लिए लेते हो, तो इसका प्राइस है 725। अगर 90 डेज के लिए है, ठीक है, तो इसका प्राइस है 725। अगर आप लेते हो 180 डेज के लिए, यानी कि 6 महीने के लिए, तो इसका है 180 डेज का है वो है 1155, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें आपको वीडियो सॉल्यूशन भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, समझ रहे हो कि आपको पूरा एक्सप्लेनेशन मिलेगा, ढंग से दोनों मीडियम में मिलेगी, कितनी बार ये अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। और ये 90 डेज 3 मंथ का क्या मतलब है फ्रेंड्स कि 3 मंथ के लिए वैलिडिटी रहेगी, ये 6 मंथ की वैलिडिटी रहेगी। इसका मतलब ये है, जैसे किसी स्टूडेंट ने मान लेते हैं 3 मंथ के लिए लिया है, 90 दिन के लिए, तो उनके पास डेली बेसिस पे है ना, जैसे क्वेश्चंस आते रहेंगे, वीडियो सॉल्यूशन आता रहेगा, जो 3 महीने में हमें लगेगा कि ये ये क्वेश्चंस होने चाहिए वो आते रहेंगे। जब जब हमें लगेगा कि ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऐप में अपलोड कर दिए जाए, तो वो आपके पास 3 महीने तक अपलोडेड होते रहेंगे और उनकी वैलिडिटी आपके पास 3 महीने तक रहेगी। वैलिडिटी आपके 3 मंथ्स की रहेगी। जैसे हमें लगा कि हाँ, अब जैसे अभी आप जैसे खरीदते हो तो आपको एक साथ मिल गया, फिर हमें लगा कि ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, इन क्वेश्चंस को फिर डाला गया, क्योंकि क्वेश्चंस नए नए आते हैं, अपडेट होता रहेगा। 3 मंथ के लिए आपके पास रहेगा, उसके बाद आपकी वैलिडिटी ओवर हो जाएगी इस टेस्ट सीरीज की। अगर कोई 6 मंथ का लेता है तो 6 मंथ की वैलिडिटी रहेगी। और ये जो फीस स्ट्रक्चर है फ्रेंड्स, जो ये आप नीचे फीस स्ट्रक्चर देख रहे हो कि 90 डेज़ की सात सौ पच्चीस रुपये है और 180 दिन की ग्यारह सौ पचपन रुपये है। तो आप अगर विलिंग हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हो फ्रेंड्स। और जो भी चीज़ आपको नहीं समझ में आती है तो जो नंबर दिए गए हैं वहाँ पे WhatsApp करके भी पूछ सकते हो, लेकिन I think सारी बातें आपको समझ आ चुकी है। तो अपने चित्त को शांत रखें, मन को रिलैक्स रखें, अच्छे से सारी चीज़ों को करने की कोशिश करें। अगर आप विलिंग हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अपनी वेबसाइट है S W M G dot in. तो मैं फिर बता देता हूँ, एंड्रॉयड ऐप है S W M G success with Mukesh Goyal, और वेबसाइट है S W M G dot in, ठीक है। तो आप कहीं भी जाके विजिट कर सकते हैं। और पेमेंट का जो इशू रहता है वो भी आप किसी भी तरह कर सकते हैं, U P I, PhonePe, Google Pay, card, तो वो तो सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। तो I think ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी फ्रेंड्स। अगर कोई डाउट हो, किसी भी तरह का इशू हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, और मेरे हिसाब से अब तो कोई इशू नहीं है। हाँ, एक बात जो मेन अहम बात बतानी है मैं आपको बता देता हूँ। ये एक अहम बात ये है फ्रेंड्स कि जो स्टूडेंट ये सोच के आएगा कि मुझे यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ क्वेश्चंस मिलेगी, बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, ये मत सोच के आएँ प्लीज़। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, हम क्वालिटी पे फोकस करेंगे, हम गुणवत्ता पे ध्यान देंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चंस पे मैं कभी भी ध्यान नहीं देता हूँ, मैं हर क्वेश्चन को अच्छे से समझने की, समझाने की कोशिश करूँगा। तो जो स्टूडेंट ये सोच के आए मुझे हज़ारों क्वेश्चंस यहाँ में मिल जाएंगे, क्वांटिटी मिल जाएगी, वो प्लीज़ इसको ज्वाइन ना करे। जिसको क्वालिटी समझे कि हाँ मुझे क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चन कम मिल जाए लेकिन उसकी क्वालिटी अच्छी हो, वही स्टूडेंट ज्वाइन करे। तो ऑल द वेरी बेस्ट को ऑल द वेरी बेस्ट। हमेशा खुश रहें, अपने चित्त को शांत रखें और किसी भी तरह की कोई टेंशन ना लें। तो thank you, thanks a lot friends, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।